नमस्कार, आप सभी का स्वागत है bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के पंचांग की। आज दिनांक है 27 अगस्त सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। श्रावण मास है, शुक्ल पक्ष है, वर्षा ऋतु है, तिथि आज की एकादशी है और आज का वार है रविवार। आज पवित्रा एकादशी का व्रत है और अमृत सर्वार्थ सिद्धि योग इस दिन को और भी ज्यादा शुभ और योग कारक बना रहा है। आज के नक्षत्र की बात करें तो पूरे दिन और रात्रि पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र रहेगा। योग प्रीति है, दोपहर एक बज के पच्चीस मिनट तक आगे आयुष्मान योग है। तो योग की दृष्टि से भी आज का दिन बहुत ही शुभ है, योग कारक है, इसका पूरा पूरा सदुपयोग कीजिए। करण वणिज है, सुबह दस बज के छप्पन मिनट तक आगे विष्टिकरण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह छह बज के तीन मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम छह बज के बावन मिनट का है। आज का राहु काल दोपहर बाद साढ़े चार बजे से लेकर शाम छह बजे के बीच रहेगा। इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा क्योंकि इसमें कोई शुभ कार्य नहीं करते हैं और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए। अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर बारह बज के दो मिनट से बारह बज के तिरपन मिनट के बीच है। दिन में दो बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, इन्हें ध्यान से समझिएगा और सूझबूझ से टाल दीजिएगा। ये हैं शाम पांच बज के दस मिनट और शाम छह बज के एक मिनट। आज का दिशाशूल दर्शकों पश्चिम दिशा में है, तो पहली कोशिश तो ये करेंगे कि पश्चिम दिशा की यात्रा को टाल देंगे, लेकिन फिर भी अगर जाना बहुत जरूरी है, अनिवार्य यात्रा है, तो इसका परिहार करके निकलें। परिहार बहुत सरल है, पश्चिम की ओर मुख कीजिए, थोड़ा सा घी दलिया या पान खाकर पहले पांच कदम पीछे चलिए और इस दौरान भगवान श्री राम या अपने अपने इष्ट का हृदय में ध्यान करके उनसे प्रार्थना करें कि दिशाशूल की दिशा में जा रहा हूं, मेरे साथ चलिए, यात्रा में मुझे सुरक्षित रखें और कार्य सिद्धि करवाइए। ऐसा करेंगे यानी ये छोटा सा उपाय और भगवान से प्रार्थना, तो बहुत ही अच्छी यात्रा रहेगी, कार्य सिद्ध होंगे और दिशाशूल आपको परेशान बिल्कुल भी नहीं करेगा। आज का शुभ समय दर्शकों यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह सात बज के चालीस मिनट से दोपहर बारह बज के पच्चीस मिनट तक, फिर दोपहर दो बज के दस मिनट से दोपहर तीन बज के चालीस मिनट तक, फिर शाम सात बजे से लेकर रात्रि दस बजे तक। ये तीनों कालखंड बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ज्यादा शुभ है, योग कारक है, तो अच्छे अच्छे एफर्ट्स करें, तो इन समय का ध्यान रखते हुए करें, तो इससे होगा ये कि आपकी सफलता के चांसेस बढ़ जाएंगे। आज की चंद्र राशि दर्शकों धनु है, यानी चंद्रमा धनु राशि से गोचर कर रहे हैं, जिससे आज का दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वालों को भाग्य देगा नए नए अवसर आगे बढ़ने के। वहीं वृष राशि वाले स्वास्थ्य की समस्या से रहेंगे बहुत ज्यादा परेशान। मिथुन राशि वालों को मिल सकता है विवाह या प्रेम का प्रस्ताव, यानी या तो शादी विवाह का उनको प्रस्ताव मिल सकता है या प्रेम प्रस्ताव मिल सकता है। कर्क राशि वालों को ननिहाल पक्ष से लाभ मिलेगा आज। और सिंह राशि वालों के लिए बहुत ही योग कारक दिन है, अपनी सूझबूझ के लिए आज आप जाने जाएंगे।
कन्या राशि वाले घर में अशांति से रहेंगे परेशान। तुला राशि वाले पुराने मित्रों से मिलकर होंगे आज प्रसन्न। और वृश्चिक राशि वालों का कोई पुराना निवेश दे जाएगा उनको बड़ा लाभ। धनु राशि वाले आज मानसिक अवसाद से रहेंगे परेशान, लेकिन बड़े बड़े लोगों से भेंट आपकी संभव है। मकर राशि वाले अपना नुकसान स्वयं ही करते हुए नजर आएंगे। कुंभ राशि वाले आज किसी लाभदायक प्रोजेक्ट में पैसे लगा सकते हैं और मीन राशि वालों की नई नौकरी की तलाश हो सकती है आज पूरी। तो दर्शकों, अब करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा, जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि को, प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशिष्ट उपायों को जो आपको समस्याओं से बाहर भी लाएंगे और जीवन में सफल भी बना देंगे। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, हमारे सनातन धर्म और संस्कृति में आयु और वय अनुसार कर्तव्य कर्म भी निर्धारित किए गए और धर्म भी। इन्हें पुरुषार्थ और आश्रम का नाम दिया गया और अनुशासन रखा गया कि वय और आश्रम के अनुसार आप अपने कर्म अवश्य करें। यानी ऐसा नहीं है कि आपके कर्मों में, कर्तव्य में कोई ढील दे दी जाएगी। इसके लिए कठोपनिषद में एक श्लोक इस प्रकार आता है कि प्रथमेनार्जिता विद्या द्वितीयनार्जितम धनम तृतीयनार्जितः कीर्ति चतुर्थे किम करिष्यति। इसका अर्थ यह है कि जिसने प्रथम अर्थात ब्रह्मचर्य आश्रम में विद्या अर्जित नहीं की, द्वितीय आश्रम यानी गृहस्थी में रहकर धन अर्जित नहीं किया, तृतीय अर्थात वानप्रस्थ आश्रम में कीर्ति अर्जित नहीं की, तो चतुर्थ आश्रम यानी संन्यास आश्रम में जाकर वो क्या अर्जित कर लेगा। इसका गूढ़ संदेश ये है कि छात्र जीवन में जमकर विद्या अध्ययन करें, गृहस्थी में जब आप आए तो धनार्जन लक्ष्य पर केंद्रित रहें और 50 प्लस वाले कीर्ति बढ़े ऐसे कर्म करें, यानी उनका सम्मान कभी कम ना हो ऐसी स्थिति बनाए रखें। और 70-75 वालों को ईश्वर का ध्यान, नाम जप इत्यादि में लग जाना चाहिए, तभी हमारा समाज अनुशासन और धर्म पर प्रगति करता रहेगा। यही आज की ज्ञान चर्चा का सार है। अब बात करते हैं उन विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सभी प्रकार की समस्याओं के सरल समाधान कर देते हैं और जिन्हें करके आप असफलता को, अड़चनों को अपने जीवन से बहुत दूर करते हुए सफलता की ओर दृढ़ता से अग्रसर होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिनका जन्मदिन है, आज आप सब लोग सुबह ग्यारह बज के पंद्रह मिनट के लगभग कुष्ठाश्रम में जाएं, गेहूं का आटा वहां दान करें, शिवालय में जाएं और वहां फलों के रस से भगवान शिव जी का अभिषेक करें। साथ ही साथ सवा सवा पांच किलो दलिया और सवा किलो गुड़ गौ माता को खिला दीजिए। फिर देखिए चमत्कार कैसे होता है। आज भगवान शिव जी को अर्पित की गई ध्वजा आपके लिए भाग्य के नए द्वार भी खोल सकती है। ये सारे उपाय अगर आप करते हैं तो आने वाला पूरा वर्ष बहुत ही सुंदर, बहुत ही योग कारक और ईश्वरीय अनुकंपा के साथ बीतेगा, इसमें कोई संदेह नहीं।
ऐसे दर्शकों, जिन लोगों की जन्म पत्रिका में सूर्य ग्रह निर्बल हैं, पाप पीड़ित हैं या विपरीत दशा से दग्ध किए हुए हैं, या जिन लोगों को जीवन में यश सम्मान नहीं मिलता, अपेक्षा बहुत रखते हैं लेकिन उतना रेस्पॉन्स नहीं मिलता, तो आत्मविश्वास की कमी बनी रहती है, ऐसे सभी लोग आज भगवान शिव जी और सूर्य देव की विशिष्ट पूजा करें और इस समस्या से बाहर आएं। इसके लिए करना यह है कि आप एक तांबे के बर्तन में गुड़, एक गुलाबी कपड़े में गेहूं और एक लाल कपड़े में मसूर की दाल, लाल चंदन की माला ये लेकर शिवालय जाएं। वहां भगवान शिवजी पर नित्य की तरह गंगाजल, दूध, दही, शहद, शक्कर, घी से अभिषेक करके उनसे प्रार्थना करें कि आपकी जन्म पत्रिका के सूर्य ग्रह के दोष दूर कर दें। फिर आप सभी सामग्री को अर्पित करें भगवान पर और चार माला इस बहुत ही सुंदर विशिष्ट मंत्र की जाप करें। मंत्र इस प्रकार है, ओम ह्रीम घृणी सूर्य आदित्य है ह्रीम ओम। मंत्र फिर से समझिए, ओम ह्रीम घृणी सूर्य आदित्य ह्रीम ओम। इसके बाद में सोलह माला इस मंत्र का जाप करें, ओम राम ह्रीम ह्रोम सह सूर्याय नमः। मंत्र फिर से समझिए, ओम राम ह्रीम रोम सह सूर्याय नमः। फिर आप जो माला साथ में लाए थे उस माला को भगवती को यानी कि पार्वती माता को अर्पित करें और बाकी जो सामग्री साथ में लाए थे वो उठाकर किसी पुजारी को दान कर दें। फिर देखिए आपकी जन्म पत्रिका का सूर्य पूरी तरीके से आपके अनुकूल हो जाएगा। इसी के साथ साथ आज दोपहर डेढ़ से ढाई बजे के बीच में यदि आप पांच बिल्व के पौधे किसी मंदिर में लगा देते हैं तो आपके सूर्य देव के उच्च फल आपको प्राप्त होने लगेंगे, इसमें कोई भी संदेह नहीं है। अगर आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, सरकारी नौकरी चाहते हैं, तो ये उपाय आपके लिए अमोघ रामबाण की तरह असर करेगा। ऐसे ही आज माता सरस्वती की एक विशिष्ट साधना आप आरंभ करके अपने भाग्य में सफलता के नए सुलेख लिख सकते हैं। जो छात्र छात्राएं अपनी पढ़ाई लिखाई में अगर अड़चने पा रहे हैं या मन भटकता है या फिर आप बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं लेकिन पढ़ाई में उतना रिजल्ट नहीं मिलता है, तो इन सबको आज ये साधना अवश्य शुरू कर देनी चाहिए। करना सिर्फ ये है कि शाम आठ बज के इक्यावन मिनट से माता सरस्वती का पूजन आरंभ करें। सबसे पहले भगवती के चित्र या सरस्वती यंत्र की पंचोपचार से पूजन करें, श्वेत पुष्प श्वेत मिष्टान उनको अर्पित करें। फिर गुरु गणेश वंदना करके माता सरस्वती से प्रार्थना करें कि वो आपको विद्या और प्रज्ञा का दान करें, शिक्षा में आ रही अड़चनों को पूरी तरीके से हटा दें। फिर आप इस मंत्र की तीन माला का जाप करें। मंत्र ध्यान से समझिएगा, मंत्र इस प्रकार है, ओम नमो भगवती सरस्वती परमेश्वरी वाग्वादिनी मम विद्या देहि भगवती हंसवाहिनी समारूढ़ा बुद्धिम देहि देहि प्रज्ञाम देहि देहि विद्याम देहि देहि परमेश्वरी स्वाहा। मंत्र फिर से समझते हैं, मंत्र इस प्रकार है, ओम नमो भगवती सरस्वती परमेश्वरी वाग्वादिनी मम विद्या देहि भगवती हंसवाहिनी समारूढ़ा बुद्धिम देहि देहि प्रज्ञाम देहि देहि विद्याम देहि देहि परमेश्वरी स्वाहा।
दर्शकों, यदि मन वचन कर्म से ब्रह्मचर्य का पालन करते हुए सत्य वाचन पर अड़िग रहते हुए 21 दिन अगर आपने साधना को कर लिया तो इसमें कोई संदेह ही नहीं है कि आपकी अध्ययन क्षमता, आपकी बुद्धि, आपकी प्रज्ञा दुगनी तिगुनी तेजी से काम करने लगेगी और जीवन भर भगवती माता सरस्वती का अमोघ आशीर्वाद आप अपने साथ महसूस करेंगे और ये निश्चित रूप से होगा। तो दर्शकों, ये थे आज के वो विशिष्ट उपाय जो आपको बहुत बड़ी समस्याओं से बाहर लाके आपकी मनोकामनाएं पूरी कर रहे हैं। और अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारी दर्शक परिधि जी की। 11 मार्च 2002 का इनका जन्म है, सुबह पांच बज के बावन मिनट सीकर में। प्रश्न किया है, लव मैरिज और अरेंज्ड मैरिज क्या होगी? देखिए परिधि जी, आपकी कुंभ लग्न और मकर राशि की जन्म पत्रिका है। सप्तमेश यानी विवाह का अधिपति सूर्य लग्न में पंचमेश बुध के साथ विराजमान है, जिन पर शनि यानी लग्नेश की सीधी दृष्टि आ रही है, तो निश्चित रूप से लव मैरिज के योग ही बन रहे हैं आपकी जन्म पत्रिका में। राहु केतु की शांति अवश्य करवा लीजिएगा ताकि वैवाहिक जीवन में और आपके करियर में कोई समस्याएं ना आए। आज की दूसरी जन्म पत्रिका आई है किशन सिंह जी की और इनकी जन्म तारीख है 13 नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे, सुबह दस बज के दस मिनट का जन्म है जोधपुर में। प्रश्न किया है, नौकरी करें या स्वरोजगार यानी कि व्यापार। देखिए किशन सिंह जी, आप धनु लग्न तुला राशि के जातक हैं। भाग्येश, कर्मेश, आयेश, लग्नेश सब आय भाव में जाके बैठे हैं और ये दर्शा रहे हैं कि आप मल्टीपल सोर्सेज से आपकी इनकम होगी और ये व्यापार के द्वारा ही संभव है कि चार पांच जगह से पैसा आना नौकरी से नहीं होता है, तो व्यापार आपका होना तय है। आपको मेटल से संबंधित, मशीन से संबंधित, स्क्रैप का काम, वाहनों का काम, ऑटो पार्ट्स का काम, तेल से संबंधित काम ये आप कर सकते हैं। उत्तम फल प्राप्ति के लिए आप सूर्य और मंगल के जाप करवा लीजिए, एक अच्छा सा माणिक्य और एक मूंगा पहन लीजिए और राहु की शांति अवश्य करवाइए, फिर देखिए जीवन कितना सुंदर हो जाएगा। तो दर्शकों, ये था aaj ka panchang, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूं कि बताए हुए उपायों को सही विधि, सटीक समय और अटूट श्रद्धा के साथ करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो ज्ञान चर्चा, जो सत्संग हमने किया, उसे अपने जीवन में उतारेंगे और धीरे धीरे आपका जीवन शिवमय, सत्यमय और आनंदमय होता जाएगा। मैं महादेव से प्रार्थना करता हूं कि जब आप हमारे बताए हुए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण अवश्य हो और मनोकामना पूर्ति निश्चित रूप से हो। साथ ही एक निवेदन ये कि श्रावण मास है तो वृक्षारोपण अधिक से अधिक करें और ये जो प्रकृति भगवती है इनकी सेवा करें। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।
गुड मॉर्निंग, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम bhagyam में। और bhagyam के इस विशेष सेगमेंट में जहां पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है, हम ऐसा क्या करें, किन बातों को करना अवॉइड करें जिससे आज के दिन को और भी बेहतरीन बना सकते हैं। आप तो जानते हैं दोस्तों कि हम एक से लेकर नौ मूलांक तक की रीडिंग करते हैं। कौन सी रीडिंग होगी आपकी, यदि आपने हमारे कार्यक्रम को नया ज्वाइन किया है तो उदाहरण देकर आपको बताना चाहूंगी। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 14 यानी कि 14, तो एक और चार को जब आप जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर पांच। पांच होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 27 अगस्त 2023 और आज की तारीख 27 यानी कि टू सेवन ट्वेंटी सेवन को अगर हम जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर नौ। तो आज की तारीख का मूलांक है नंबर नौ, जिसके स्वामी है मंगल। मंगल अपने आप में बहुत ही हाई एनर्जी है। अगर मंगल की ऊर्जा सही दिशा में है तो व्यक्ति को बहुत ज्यादा सक्सेसफुल बना सकती है। व्यक्ति अपने आप में बहुत ज्यादा पैशनेट होगा और अपने काम को बेहतर ढंग से कर पाएगा। लेकिन अगर वही मंगल की जो एनर्जीज हैं वो नेगेटिव वे में जा रही हैं तो अच्छा खासा व्यक्ति जो है वो बहुत अधिक क्रोध में रहेगा और किसी भी बात को ढंग से समझेगा नहीं, कहीं ना कहीं वो संतुलित नहीं होगा और हर बात पर लड़ाई झगड़ा करेगा। कहीं ना कहीं बहुत हाई एनर्जी लेकिन नेगेटिव वे में दौड़ेगी। तो ऐसे में क्या करना चाहिए मंगल को प्रसन्न करने के लिए? सबसे इंपॉर्टेंट है कि महिलाएं विशेष तौर पर मां कात्यायनी की उपासना करें, मां मंगला गौरी की उपासना करें, उन्हें लाल रंग का पुष्प, लाल रंग चंदन और लाल रंग की मिठाई अवश्य ही चढ़ाएं। और जो पुरुष हैं वो क्या करें कि जो भगवान कार्तिकेय हैं, जो शिवजी के पुत्र हैं, दूसरे जो पुत्र हैं जिन्हें कि अयप्पा स्वामी भी कहा जाता है साउथ इंडिया में, आप उनकी उपासना करें। उन्हें भी आप क्या करेंगे कि लाल चंदन, लाल पुष्प और लाल फल जो है या मिठाई जो है उसका आप भोग अवश्य लगाएं। ऐसा करने से थोड़ा सा मंगल का जो प्रभाव है, जो दुष्प्रभाव है, वो कम होता है और बैलेंस में आता है। तो आइए दोस्तों, बिना देर किए अपने कार्यक्रम की हम शुरुआत करते हैं और जानते हैं मूलांक एक के लिए हमें एंजल्स एंसेस्टर्स क्या गाइड कर रहे हैं आज 27 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक एक के लिए हमें गाइड किया जा रहा है हाई प्रीस्ट का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन की आपकी एनर्जीज बहुत अच्छी हैं। स्वाभाविक सी बात है, आपका जो आपके मूलांक के जो स्वामी हैं वो सूर्य हैं, जो अपने आप में ऊर्जा का स्रोत हैं। और आज की तारीख के जो मूलांक हैं नंबर नौ यानी कि मंगल, तो उनकी भी बहुत ही हाई एनर्जीज हैं। तो ये दोनों ही ऊर्जाएं मिलकर आज आपके लिए बहुत ही अच्छा जो है समय लेकर आई हैं, जहां पर आप अपनी इच्छाओं की पूरी कर, पूर्ति कर सकते हैं। आपकी मैनिफेस्टेशंस जो हैं, जो आपकी विश है वो पूरी हो सकती है। इस प्रकार की एनर्जीज हैं। तो आज आप सारे काम छोड़कर केवल अपने लक्ष्य प्राप्ति पर लग जाइए।
आज के दिन आपका जो फोकस है वो आपका लक्ष्य होना चाहिए। अवश्य ही आज बहुत कुछ आप प्राप्त कर पाएंगे और अगर आपने अपनी विचारधारा को सकारात्मक रखा तो न जाने आप कितना कुछ अचीव आज ही के दिन कर जाएं। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 27 अगस्त 2023 के लिए, और हमें गाइड किया जा रहा है मूलांक दो के लिए स्टार गेजर का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आपकी जो भी कोई परिस्थिति चल रही है, कई बार आपको लगता है कि ये जो चैलेंजेस हैं हम कैसे इससे ओवरकम करेंगे, लेकिन जो भी आपकी परिस्थिति चल रही है परमात्मा आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं कि ये जो भी सिचुएशन आपके आसपास है उससे थोड़ा सा ऊपर उठकर उसे समझने का प्रयास कीजिए। हो सकता है कि जो परिस्थिति आपके जीवन में चल रही है वो आपको और ज़्यादा पावरफुल बनाने के लिए हो रहा है प्रोसेस, क्योंकि आपको जब कहा जा रहा है कि आप अपनी चीज़ों को, अपने थॉट प्रोसेस को, अपने लक्ष्य को जो है वो थोड़ा सा ऊंचा रखें, बेहतर रखें, तो इसका मतलब साफ है कि आपको उसके लिए तैयार भी किया जा रहा है। बहुत बेहतर ब्लेसिंग्स, बहुत बेहतर पद जब परमात्मा को व्यक्ति को देना होता है ना, तो उस प्रकार की परीक्षा भी लेता है और उस प्रकार की परिस्थितियों में भी डालता है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें परमात्मा, हमारे एंजल एंसेस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं 27 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक तीन के लिए हमें गाइड किया जा रहा है शी वॉल्फ का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आपकी जो ऊर्जाएं हैं ना वो बहुत ज्यादा आपने लो कर रखी हैं, चल रहा है काम, एज यूजुअल चीजें हो रही हैं, इससे थोड़ा सा बाहर निकलिए, अपनी एनर्जीज में थोड़ा सा पैशन लेके आइए, थोड़ी सी उग्रता लेकर आइए। आप कहीं ना कहीं बहुत कुछ अच्छा करने के लिए सक्षम है, लेकिन आपकी जो अपनी मेंटालिटी है या जो एक लेजीनेस वाला जो प्रोसेस है वो आपको आगे नहीं बढ़ने दे रहा है। तो आपको क्या करना है कि आपको अपने आलस्य का आज त्याग करना बहुत जरूरी है और अपने वास्तविक स्वरूप में आके अपनी एक्चुअल टैलेंट को पहचान कर उसके साथ काम करना with a passion, it is very important to get success. आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमें एंजल एंसेस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं 27 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक चार के लिए हमें कहा जा रहा है विंटर का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज का दिन बहुत अच्छा है, अच्छी अपॉर्चुनिटीज मिली हैं। जो भी कुछ आपका नुकसान हुआ था अभी से पहले, उस नुकसान की भरपाई को करने का आज का दिन है, किसी भी प्रकार के, फिर वो चाहे आपकी रिलेशनशिप में हो या फिर वो आपका आर्थिक रूप से हो, सामाजिक रूप से हो, कुल मिलाकर खोया हुआ मान सम्मान प्रतिष्ठा आप आज के दिन प्राप्त कर सकते हैं। ऐसी अपॉर्चुनिटीज आपको प्राप्त होंगी। लेकिन विशेष कहा जा रहा है आपको आज कि धन को संभालें, धन का अत्यधिक व्यय करने से बचें, बेवजह धन खर्च ना करें, बल्कि उसे सहेजें। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 27 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक पांच के लिए हमें कहा जा रहा है, दो कार्ड्स निकले हैं। पहला है wait for important information and sky father. आपको कहा जा रहा है कि मूलांक पांच के जातकों से क्लियर कहा जा रहा है कि सबसे पहले ना तो किसी भी व्यक्ति पर आंख मूंद के भरोसा ना करें, फिर वो चाहे रिलेशनशिप का मामला हो। अगर मैं यंगस्टर्स मेरे को देख रहे हैं तो मैं क्लियर कहना चाहूंगी कि किसी भी व्यक्ति की बातों में नहीं आए। अगर आपको कोई व्यक्ति कह रहा है कि वो आपसे अत्यधिक प्रेम करता है, या फिर कोई व्यवसाय में अगर आपसे कहता है कि वो आपके साथ कार्य करना चाहता है, इन्वेस्टमेंट करना चाहता है या चाहती है, तो पहले ना थोड़ा सा रुक जाइए, सही समय का इंतजार कीजिए उनकी इस बात को एक्सेप्ट करने के लिए भी, बल्कि आपको थोड़ा सा रिसर्च करना चाहिए क्या वास्तविकता में आपके साथ जो हो रहा है वो सही है या कोई आपको मूर्ख बनाने का प्रयास कर रहा है। करना क्या होगा, महादेव पर भरोसा करें, अपने इंट्यूशंस पर भरोसा करें, अपने गार्जियंस पर, अपने परमात्मा पर भरोसा करें, गुरुजन पर भरोसा करें। कहीं ना कहीं स्काई फादर पर भरोसा करने की आपको बहुत जरूरत है और उनके प्रति आपको विशेष जानकारी प्राप्त होगी जो आपके जीवन के लिए, आपके इस डिसीजन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक छह के लिए हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 27 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक छह के लिए हमें गाइड किया जा रहा है, फिर से दो कार्ड्स आए हैं। पहला star ancestors and spirit fox. आपको कहा जा रहा है कि थोड़ा सा ना आपके भीतर थोड़ी घबराहट हो सकती है अपने फ्यूचर को लेकर, है ना। थोड़ा सा कहीं ना कहीं आप सोच रहे हैं कि किस दिशा में मैं आगे बढ़ूं, लेकिन परमात्मा आपको क्या गाइड कर रहे हैं कि देखो चैलेंजेस का टाइम आपका है, थोड़ा सा चैलेंज आप महसूस कर सकते हैं, लेकिन चिंता मत कीजिए। कहीं ना कहीं ये जो चैलेंजेस आ रहे हैं ये आपके भीतर के टैलेंट को भी इन्हेंस कर रहे हैं। आपको जो चीज़ें नहीं पता थी कि आपके अंदर वो खासियत है, वो अब आपके सामने आ रही है कि आप जो है बहुत अच्छा कम्युनिकेट कर सकते हैं या कोई कार्य आप खुद से बहुत बेहतर कर सकते हैं। तो आपको डिवाइन ये कह रहा है कि जो चैलेंजिंग टाइम में जो टैलेंट्स आपको मिल रहे हैं इस पर भरोसा करिए और कहीं ना कहीं आपका डिवाइन साथ दे रहा है, आप बिल्कुल भी अकेले नहीं हैं। तो किसी भी प्रकार की इनसिक्योरिटी से खुद को मुक्त करें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 27 अगस्त 2023 के लिए। और हमें गाइड किया जा रहा है, She wolf का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि थोड़ा सा आपको अपने अंदर पैशन लाने की आज जरूरत है अपने काम में। आपके काम में जब तक आप पूरी तरह से इन्वॉल्व नहीं होंगे उस चीज की सफलता में संदेह है। आज कहीं ना कहीं आपको खुद के ऊपर काम करने की जरूरत है, आज आपको अपने आप को बेहतर बनाने की जरूरत है। और कभी-कभी क्रोध करना भी अच्छा रहता है। तो अगर आपको लगता है कि लोग जो है वो सही तरीके से आगे नहीं बढ़ रहे हैं, कार्य को ढंग से नहीं प्रोसीड कर रहे हैं, तो एक राजा या एक लीडर जो होता है वो उन्हें सही मार्ग पे लाने के लिए थोड़ा सा क्रोध प्रदर्शित कर सकता है। क्रोध करने में और को, क्रोध को केवल प्रदर्शित करने में बहुत बड़ा अंतर है। कहीं ना कहीं साक्षी भाव में क्रोध को आज आपको प्रदर्शन करना पड़ सकता है, जो आपके लिए बेहद जरूरी है। हाथ पे हाथ रख के ना बैठें। आइए जानते हैं मूलांक आठ के लिए हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 27 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक आठ के लिए हमें कहा जा रहा है, शेप शिफ्टर का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है जीवन में एक बदलाव आ रहा है, आपके विचारधाराओं में बदलाव आ रहा है, आपके काम करने के तरीके में बदलाव आ रहा है, आपके ऑफिस के जो कलीग्स हैं, आपकी टीम है, उसमें भी बदलाव आ रहा है। कुल मिला के एक बहुत बड़ा चेंज आपकी लाइफ में दिखाई दे रहा है। ये चेंज स्थान परिवर्तन का भी हो सकता है, जॉब परिवर्तन का भी हो सकता है, या जॉब के साथ साथ आप कुछ अलग से भी कर सकते हैं अपनी लाइफ में। अपना जो टैलेंट है, अपना जो पैशन है, उसको भी आप एक प्रोफेशन की तरह एक सेकंड आप जो काम है वो कर सकते हैं। तो इस प्रकार की संभावना बनती दिखाई दे रही है। अगर ऐसा कुछ है तो बिल्कुल आगे बढ़ जाइए। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक नौ के लिए हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 27 अगस्त 2023 के लिए। आज की तारीख का मूलांक है नौ और हम मूलांक नौ की बात कर रहे हैं और हमें गाइड किया जा रहा है ऑरिकल का कार्ड है, जबरदस्ती हड़बड़ा के कोई निर्णय ना लें, बहुत सोच समझ के डिसीजन लें। साथ ही साथ ऑफिस में या घर पे लोग बातचीत में आपसे किसी विषय पर हामी भरवा सकते हैं, तो ऐसा कोई भी कमिटमेंट ना करे बिना सोचे समझें। ये बहुत ज्यादा जरूरी है, बाद में पछता पछताना पड़े कि आप ही से तो हमने पूछ के किया था, आप ही ने तो कहा था। तो कुल मिला के आज के दिन आपको क्या करना है, सोच समझ के हामी भरनी है, सोच समझ के अपना कमिटमेंट देना है, सही समय का इंतजार करें। आपका दिन शुभ हो। दोस्तों ये थी रीडिंग हमारी एक से लेकर नौ मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, आप हमेशा सफल रहें। और दोस्तों अगर आपने हमारे प्रोग्राम के किसी भी पार्ट को मिस कर दिया है तो आप हमारे News18 राजस्थान के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर जाकर भी इसे देख सकते हैं। आप सभी के भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।